Hello friend, welcome to my channel beautiful easy life. आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसा जादुई पाउडर जिसका प्रयोग करके आप अपने बालों को लंबा बना सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड, इस पाउडर का प्रयोग सदियों से होता आ रहा है अपने बालों को काला घना और लंबा करने के लिए, लेकिन आज के टाइम पे जो भी लोग केमिकल वाले शैम्पू का प्रयोग करते हैं, जिनसे उनके बाल झड़ते हैं, रफ हो जाते हैं, डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो जाती है, दो मुँहे बालों की समस्या हो जाती है। तो फ्रेंड, आज का वीडियो पूरा ज़रूर देखें। आज मैं बात करने वाली हूँ रीठा पाउडर की। जी हाँ फ्रेंड, रीठा पाउडर जो कि आपको 30 से 40 रुपए में बहुत ही आराम से मिल जाएगा। अगर आपने शैम्पू को हटा के रीठा पाउडर का प्रयोग करना शुरू कर दिया तो देखेंगे कि आपके बालों की लंबाई कितनी जल्दी बढ़ने वाली है। अगर आप रीठा का प्रयोग करते हैं तो उसमें आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि रीठा अगर अपने बालों पे लगाना चाहते हैं तो आपको उसे पहले भिगाना होगा पूरी रात के लिए, फिर आप उसे मॉर्निंग में लगा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, आपको लेना है रीठा पाउडर। आप किसी भी आयुर्वेदिक दुकान से रीठा पाउडर ले सकते हैं। इसे आप दो से तीन चम्मच ले लें, अपने बालों के लेंथ के अकॉर्डिंग आपको लेना है। फिर आपको इसमें पानी मिलाना है। अच्छे से एक पेस्ट बनाएं और इसे शैम्पू की तरह अपने बालों पे लगाएं। फ्रेंड, इससे आपके बालों में शैम्पू जैसा ही झाग बनने वाला है। आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपके बाल ऑयली हैं शैम्पू करने के बाद भी, मतलब कि रीठा शैम्पू। जी हाँ फ्रेंड, आप एक बार रीठा का प्रयोग करके देखें। देखिए, रीठा का प्रयोग हमारी दादी नानी जो कि वर्षों से करते आ रहे हैं और उनके बाल तो आप सभी ने देखे ही होंगे कि कितने लंबे समय तक उनके बाल काले रहते थे। बालों का झड़ना तो होता ही नहीं था, बालों की लंबाई भी होती थी। तो पहले के टाइम के लोग शैम्पू की जगह रीठा का प्रयोग करते थे। तो फ्रेंड, आप एक बार अपने शैम्पू को बदल कर रीठा पाउडर प्रयोग करें और आप शैम्पू की जगह इसे ही लगाएं। आपको करना कुछ नहीं है, आपको मार्केट से रीठा पाउडर मिल जाएगा बहुत ही आराम से, या फिर आप चाहें तो ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, अमेज़ॉन पे आपको बहुत आराम से मिल जाएगा। फ्रेंड, दो से तीन चम्मच आपको लेना है, इसमें मिलाना है पानी, एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है और देखेंगे आप इसमें बहुत अच्छा शैम्पू की तरह झाग भी बनने वाला है, जो कि आपके हेयर को डीपली क्लीन कर देगा, जिससे आपकी डैंड्रफ की प्रॉब्लम चली जाएगी, बालों का झड़ना भी रुकेगा, बालों की लंबाई भी बढ़ेगी और आपके बाल काले घने सिल्की शाइनी बने रहेंगे। तो फ्रेंड, आप अपने शैम्पू को हटा के एक महीने के लिए रीठा का प्रयोग करके देखें, आपको इसके बहुत अच्छे और बेहतरीन रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दे, साथ ही कर दे चैनल को सब्सक्राइब और पास में बने बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आप सभी के रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूंगी। चलिए मिलते हैं किसी अच्छे और नए वीडियो के साथ। Okay, bye friend.